सो, आज की इस video par main aapko dikhane वाला हूँ कैसे आप अपने वीडियोस में ऑटो कैप्शन ऐड कर सकते हो vn app में। ऑटो कैप्शन मीन्स what, जो भी चीज़ें आप वीडियो में बोल रहे होते वो लिखा हुआ आता है, उसी को ऑटो कैप्शन बोला जाता है। ओके, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना और अब हम अपनी वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैं आपको ये बता देता हूँ, vn app में ऑटो कैप्शन अपनी वीडियोस के ऊपर अप्लाई करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। vn app में ऑटो कैप्शन का ऑप्शन तो आ गया है, ऐड कर दिया गया है, लेकिन मैं ऑटो कैप्शन ऑप्शन का यहाँ पे आपको यूज़ करके दिखाता हूँ। ऑटो कैप्शन में गया, लैंग्वेज को जस्ट हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ, कन्वर्सन को जस्ट यहाँ पे स्लोअर बट मोर प्रिसाइज, मतलब कि बेस्ट ये रहेगा, तो इसे सेलेक्ट करके कन्वर्ट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद इसका जो रिजल्ट होगा ना उसे आप देख लेना, बिल्कुल ही वाहियात और बेकार आने वाला है, मतलब इससे तो नहीं होने वाला है। तो अब बात आता है कि कौन सा एप्लीकेशन से हम अपने वीडियोस के ऊपर ऑटो कैप्शन अप्लाई कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। ठीक है, बिल्कुल फ्री में मैं आपको बताने वाला हूँ। सो हम यूज़ करेंगे एक दूसरा एप्लीकेशन, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। बट आप यहाँ देख सकते हो प्रोसेसिंग कंप्लीट हो गया, रिजल्ट आ चुका। हमने लैंग्वेज सेलेक्ट किया था हिंदी और यहाँ पे ये उर्दू में लिख के हमें दिया है। ठीक है, और साथ ही में इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं होती, तो इसलिए मैं आपको ये बता दे रहा हूँ कि vn app से हम ये नहीं करेंगे, बिल्कुल भी सही रिजल्ट नहीं आता है। हम यूज़ करने वाले हैं ब्लिंक एप्लीकेशन। ये जो एप्लीकेशन है ना, ये आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। इसमें आप बिल्कुल फ्री में अपने वीडियोस के ऊपर ऑटो कैप्शन अप्लाई कर सकते हो। कैसे करना है मैं आपको पूरा स्टेप दिखा देने वाला हूँ और बहुत ही आसान है इसमें ऑटो कैप्शन अप्लाई करना। ठीक है, तो सबसे पहले तो आप प्ले स्टोर पे आ जाना एंड यहाँ पे आप सर्च के ऊपर जाके जस्ट ब्लिंक सर्च कर देना। ठीक है, तो ये वाला आ जाएगा। और हाँ, कहीं और से आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, ब्लिंक एप्लीकेशन यहीं से आप इंस्टॉल कर लेना, बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। ठीक है, ओपन करना, कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पे अपनी वीडियोस में ऑटो कैप्शन ऐड करने के लिए जस्ट आपको प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ऑटो कैप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर दोगे तो ये एक्सेस मांगेगा, सो अलाउ के ऊपर आप क्लिक कर देना। उसके बाद अपनी वीडियो को आपको सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करके जस्ट अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर लेना जिसमें भी आप ऑटो कैप्शन अप्लाई करना चाहते हो। लाइक मैं इसमें अप्लाई करने वाला हूँ, सो इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, देन उसके बाद यहाँ पे आपको जस्ट लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर आप क्लिक करना और उस लैंग्वेज को आपको सेलेक्ट करना है जो इसमें बोल रहा है, बट आप हिंदी मत सेलेक्ट करना, ठीक है, जस्ट इंग्लिश इंडिया को सेलेक्ट कर लेना। इसे सेलेक्ट करोगे ना तो होगा क्या कि हिंदी ही लिखेगा बट इंग्लिश स्क्रिप्ट में लिखेगा, जैसे कि हम लोग दोस्तों लिखते हैं तो D O S T O लिखते हैं ना, इसी तरीके से ये भी लिखेगा, ठीक है। तो इसलिए आपको ये लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है। उसके बाद जनरेट कैप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना होगा, जैसे ही ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगा और आपके वीडियो में कैप्शन अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। उसे आप एडिट भी कर सकते हो, उसका डिज़ाइन ये सब सारा चीज़ चेंज भी कर सकते हो। कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ, बट सबसे पहले ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाए। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये बिल्कुल ऐड हो चुका है, ठीक है। तो सारा कैप्शन हमारा यहाँ ऐड हो गया और इसे आप जब सुनोगे ना और देखोगे वर्ड्स तो 95% वर्ड्स आपके बिल्कुल एक्यूरेट होने वाले। मे बी जहाँ पे आपका आवाज़ क्लियर नहीं आया होगा वहाँ वाले वर्ड्स थोड़े बहुत गड़बड़ हो सकते हैं, अदरवाइज जितने भी वर्ड इसमें लिखे हुए आएंगे वो सारे के सारे बिल्कुल परफेक्ट वर्ड होने वाले हैं, ठीक है। मतलब कि कोई भी आपको एरर यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा, आपको कुछ खुद से बाद में मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ टेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक करना, जहाँ एडजस्ट करने का मन करेगा वहाँ पे आप एडजस्ट कर देना। डिज़ाइन ये सबको अगर आपको चेंज करना है तो स्टाइल का यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप चले जाना। काफ़ी सारे आपको यहाँ पे डिजाइन्स देखने को मिल जाएंगे, इनमें से किसी को आप यूज़ कर सकते हो। बट ये जो स्टार्टिंग वाला है ना, ये वाला बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर, बहुत सारे लोग इसे यूज़ करते हैं, तो इसलिए हम भी इसी को यूज़ करेंगे। हाँ, फॉन्ट के ऊपर जाके फॉन्ट ज़रूर चेंज कर देना, क्योंकि जो नॉर्मल फॉन्ट यहाँ रहता है ना वो उतना अच्छा नहीं रहता है। लाइक ये वाला काफ़ी अच्छा लगता है, या फिर यहाँ पे और भी काफ़ी सारे एंटोन हैं, ये तो नहीं बढ़िया लग रहा है, बट फर्स्ट वाला ये जो रहता है नहीं रखना, इसे चेंज कर देना आपको, ठीक है। टाइल के ऊपर जाओगे तो और भी चीज़ें आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, लाइक टेक्स्ट का जो कलर है वो कैसा रहना चाहिए, साइज इसका कितना रखना है, ठीक है। उसके बाद ये आप डिसाइड कर सकते हो किस टाइप का होना चाहिए, तो ये सही रहेगा, ठीक है। उसके बाद स्ट्रोक के ऊपर आप जाओगे तो यहाँ पर स्ट्रोक भी इनेबल कर सकते हो, थिकनेस है आपको यहाँ से, मतलब कि डिज़ाइन इससे चेंज होगा, ठीक है। तो इसे हम नहीं रखेंगे। बैकग्राउंड के ऊपर आप जाओगे तो जो टेक्स्ट के पीछे हाईलाइट हो रहा है ना, उससे कलर को भी चेंज कर सकते हो। लाइक इसके ऊपर जाके यहाँ से पूरा डार्क कर लो या फिर ब्लैक कर लो, मतलब जैसा आपको सही लगेगा वो कलर भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर आपको ये इस तरीके से गोल रखना है, रेडियस रखना है, नहीं रखना है, सारा चीज़ आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। देन शैडो के ऊपर जाके आप यहाँ से शैडो को रख भी सकते हो, नहीं भी रख सकते हो, बट शैडो रखना है, ठीक है, वरना आपका जो कैप्शन है वो हाईलाइट नहीं होगा। देन एनिमेशन में आप जाओगे ना तो यहाँ पे आपको एनिमेशन मिलेगा, लाइक आप वर्ड बाय वर्ड चाहते हो या फिर जस्ट यहाँ पे लाइन बाय लाइन चाहते हो, तो वर्ड बाय वर्ड काफ़ी बेटर लगता है, ठीक है, तो आप ये रख सकते हो। देन उसके बाद हाईलाइट के ऊपर आप क्लिक करोगे तो वो सारे वर्ड्स आपको यहाँ मिल जाएंगे जिसे आप हाईलाइट करना चाहोगे। तो क्या होगा ना, मान लो जैसे कि मुझे ये आ, भी को हाईलाइट करना है तो इसके ऊपर आप क्लिक कर देना, ये हाईलाइट हो जाएगा और हाईलाइट होगा वो कौन से कलर से, येलो कलर से। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, पहले नॉर्मली ये जस्ट वाइट कलर का था, बट हाईलाइट जैसे ही हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो ये येलो कलर का हो गया, मीन्स हाईलाइट हो रहा है। और अगर आपको लगता है कि इसने खुद ब खुद कुछ फालतू ही वर्ड्स को हाईलाइट कर दिया है तो आप यहाँ से इस तरीके से उन्हें रिमूव भी कर सकते हो। आपको जो लगेगा हाईलाइटिंग वर्ड है उससे सिर्फ आप सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे कुछ चीज़ों को चेंज करके और भी बेटर बना सकते हो। उसके बाद डन कर देना, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो ऑटो कैप्शन है वो बिल्कुल फ्री और कम्प्लीटली यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए वीडियो को जस्ट आप एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करना और यहाँ से आपको सिंपली सा ये जो एच डी क्वालिटी है ना, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू एक्सपोर्टिंग के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना, थोड़ा सा वेट करोगे देन ये एक्सपोर्ट हो गया, आपके डिवाइस में सेव हो जाएगा। देन जस्ट डन के ऊपर क्लिक कर देना, आपके डिवाइस में सेव हो जाएगा। उसके बाद आप इसे ईजिली ओपन करके यूज मतलब कि <laughs> देख सकते हो कि हाँ अप्लाई हुआ या नहीं हुआ, और जहाँ आपको ये अपलोड करना होगा वहाँ पे आप अपलोड कर देना, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है, इस एप्लीकेशन को आप यूज़ करो। वो जो वी एन है ना उसमें तो ना होने वाला भाई। ओके, अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।